से वेमा सॉलेशन चेप्टर 15 क्वेशिन नमबर 31 तो वेव ट्रवलिंग दे रहा कितना 4 mm और फेस दिए गिवन है 5 by 2 तो दोनों वेव सेम एम्प्रिटूड का है और सेम फ्रिक्वेंसी है बाट डिफ्रेंस क्या है दोनों वेव का फेस है कितना 5 by 2 ठीक है डोनों मैंने सेम लिखा एं omega t दो दोसे में मैंने omega t लिखा omega 1 omega 2 नहीं लिखा क्योंकि दोनों का phase difference is if frequency same है तो दोनों को resultant amplitude क्या होगा यह पूछा है तो resultant y is equal to y1 plus y2 होगा यानि यह a sin omega t plus sin omega t plus pi by 2 तो यहां पर देखो मेरे पास formula क्या हो रहा है sin a plus sin b तो sin a plus sin b क्या होता है 2 sin a plus b by 2 अब इन्टू cos a minus b by a minus b by 2 तो value put करता है यहां पर a के अपने omega t और b के omega t plus pi by 2 तो यह आजाएगा a sin a plus b यहनि 2 omega t plus pi by 2 by 2 और यह आजाएगा cos minus pi by 2 by 2 तो इसको cos को में यहां लिख जाता हूं cos को यहां लिखोंगा क्या आएगा pi by 4 क्योंकि cos minus में रखो plus में रखो सेम होगा क्योंकि cos fourth quadrant में और first quadrant में positive होता है और sin क्या जाएगा sin आजाएगा omega t plus pi by 4 तो देखो यह तो मेरी equation आ गई इस equation में यह क्या है मेरा amplitude है तो A की value क्या है A तो अपने को 4 mm दे रखा है और cos pi by 4 कितना होता है cos pi by 4 होता है 1 by root 2 तो देखो 1 by root 2 यहनी यह 2 root 2 आगे 2 root 2 क्या है mm है तो अपना resultant amplitude क्या होगा 2 root 2 2 यह तो यह तो यह तो यह तो यह तो 2 यह तो यह तो यह तो यह तो 2 यह तो यह तो